अगर मैं ये कहूँ कि तांबे के बर्तन में पानी पीना सेहत के लिए फायदेमंद है तो ज्यादातर लोग कहेंगे हाँ हाँ हमें मालूम है तांबे के बर्तन में पानी पीना सेहत के लिए फायदेमंद है, लेकिन क्या फायदेमंद है, क्यों फायदेमंद है, किन किन रोगों में तांबे के बर्तन का पानी पीने से फायदा होता है, तो ये बात ज्यादातर लोगों को नहीं मालूम होगी। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं तांबे के बर्तन में पानी पीने के 21 फायदे क्या हैं। आपने देखा ही होगा कि आजकल तांबे की बोतल, गिलास, जग, लोटा का उपयोग सेहत के प्रति जागरूक लोग खूब कर रहे हैं। भारत में हमेशा से ही तांबा पानी पीने के बर्तन बनाने में प्रयोग किया जाता रहा है। तो आइए सीधे जानते हैं तांबे के बर्तन में पानी पीने के फायदे क्या हैं। तांबे के बर्तन में रखा पानी हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी और पाचन तंत्र यानी डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत करता है। यह पानी हमारा वजन कम करने में मदद करता है। इस पानी को पीने से हमारे स्किन में चमक आती है और दाग धब्बे कम होते हैं। खून की कमी यानी कि एनीमिया की समस्या है तो भी तांबे के बर्तन में पानी पीना फायदा करता है। यह पानी घावों को जल्दी भरता है, बुढ़ापा आने की दर को धीमा करता है, हमारे हार्ट यानी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को मजबूत करता है और हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर में भी फायदेमंद है। तांबे के बर्तन में रखा पानी कैंसर होने की संभावनाएं कम करता है। यह पानी बैक्टीरिया को मारता है। इसे पीने से दिमाग तेज होता है। यह पानी थायराइड ग्लैंड को कंट्रोल में रखता है। इस पानी को पीने से गठिया यानी आर्थराइटिस और जोड़ों की सूजन कम होती है। यह पानी कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। लीवर, स्प्लीन और लिम्फ सिस्टम के लिए यह पानी टॉनिक का काम करता है। शरीर को लौह तत्व यानी कि आयरन एब्जॉर्ब करने में तांबे में रखा पानी मददगार है। यह पानी किडनियों को साफ करता है। भारत में प्राचीन समय से ही बर्तनों को उनके कार्य और उपयोग के हिसाब से अलग-अलग धातुओं से बनाया जाता था, क्योंकि कुछ धातुओं के बर्तन उनमें रखे जाने वाले भोजन से केमिकल रिएक्शन यानी रासायनिक प्रतिक्रिया करने लगते थे। इसलिए इस बात का ध्यान रखा जाता था कि बर्तनों को धातु के गुण के हिसाब से ही सही उपयोग में लाया जाए। अगर तांबे के बर्तन में रखा पानी कुछ अशुद्ध है तो भी वह कुछ घंटों में शुद्ध हो जाता है। तांबे के बर्तन यानी कॉपर यूटेंसिल्स में रखा पानी रासायनिक प्रतिक्रिया करके जीवाणुनाशक बन जाता है। यह तांबे का पानी स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभकारी होता है। आयुर्वेद के अनुसार यह तांबे का पानी स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभकारी होता है। ये पानी रक्त को शुद्ध करता है, पाचन तंत्र मजबूत करता है। विज्ञान की रिसर्च में भी यह बात पता चली है कि तांबे के बर्तन में रखा पानी जीवाणुरोधी यानी एंटी माइक्रोबियल, antioxidant, कैंसर रोधी यानी anti-cancer और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण से भरपूर होता है। सन 2012 में हुई एक स्टडी में यह पता चला था कि सामान्य तापमान पर तांबे के बर्तन में 16 घंटे तक रखने पर दूषित पानी में मौजूद हानिकारक जीवाणुओं की संख्या में कमी आ गई थी। वैज्ञानिकों ने प्रयोग के तौर पर ऐसे पानी को लिया जिसमें पेट के पेचिश रोग को पैदा करने वाले वायरस अमीबा ई कॉली थे। कुछ घंटों के निरीक्षण के बाद उन्होंने देखा कि वो हानिकारक बैक्टीरिया पूरी तरह से खत्म हो चुके थे। भारत में तो लोग सदियों से इस बात को जानते हैं कि तांबे के लोटा में रखा पानी में औषधीय गुण आ जाते हैं। एक रिसर्च में यह पता चला है कि अस्पताल में तांबे की सतहों की मौजूदगी से आईसीयू में पाए जाने वाले 97 परसेंट बैक्टीरिया खत्म हो गए, जिससे होने वाले इन्फेक्शंस में 40 परसेंट की कमी आई। इन्हीं खूबियों को जानकर पहले समय के लोग तांबे के पात्र पानी रखने और पीने के काम में लेते थे। TambekaLota सूर्य भगवान को जल देने में भी प्रयोग किया जाता रहा है। भारतीय योगी सदगुरु जग्गी वासुदेव कहते हैं, तांबे के पात्र में रात भर या कम से कम चार घंटे तक रखे गए पानी में तांबा धातु के वे गुण आ जाते हैं जिनसे शरीर, विशेषकर हमारे लीवर को बहुत लाभ पहुंचता है। यह शरीर को स्वस्थ और ऊर्जावान रखता है। हमें ऐसा लगता है कि बड़े बड़े अमीर लोग, हीरो हीरोइन वगैरह किसी दूसरी दुनिया के बने खान पान का प्रयोग करते होंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक इंटरव्यू में करीना कपूर, मलाइका अरोरा ने बताया कि सुबह उठने पर सबसे पहले वो रात भर तांबे के जग में रखा हुआ पानी यानी कि Copper Water पीते हैं। अब लगे हाथ ये भी जान लीजिए कि अगर तांबे के बर्तन खरीदें तो उसकी साफ सफाई कैसे करें। देखिए, ये बहुत ही आसान है। इसके हम आपको दो तरीके बताएंगे, एक घरेलू उपाय और दूसरा एक प्रोडक्ट का नाम जो कि तांबे के बर्तन साफ करने के लिए बेस्ट है। देखिए, तांबे के जिस बर्तन से आप पानी पीते हैं वह बर्तन एक दो दिन में धुलना जरूर चाहिए। इसका कारण यह है कि तांबा पानी के साथ रिएक्शन करके कॉपर ऑक्साइड बना देता है, जो कि हरा हरा सा जंग जैसा बर्तन की दीवारों पर जम जाता है। इसे साफ करना जरूरी है, नहीं तो यह पानी तांबा धातु के लाभदायक फायदे नहीं दे पाएगा। अब जानते हैं तांबे के बर्तन साफ करने का घरेलू तरीका क्या है। देखिए, नींबू, खटाई, टमाटो केचप या फिर नमक और सफेद सिरका, इन सब चीजों से अगर तांबे के बर्तन को रगड़ें तो दाग छूट जाते हैं और जंग निकल जाता है। ऐसा करने के बाद बर्तन को किसी डिटर्जेंट से धुल दें, बर्तन एकदम नए चमकने लगेंगे। अब हम जानेंगे एक ऐसा प्रोडक्ट जिससे तांबे के बर्तन साफ करना बिल्कुल आसान हो जाता है। तांबे के बर्तन चमकाने के लिए Pitambari Powder से साफ करना भी अच्छा तरीका है। Pitambari Powder तांबे के अलावा पीतल, चांदी, एल्यूमिनियम, लोहा के बर्तन साफ करके चमका देता है। Pitambari Powder को ऑनलाइन खरीदने के लिए वीडियो के नीचे लिंक्स देख सकते हैं। तांबे के बर्तन, Copper Jug, copper bottle, Glass लोटा आदि भी आपको किसी भी बर्तन की दुकान से आसानी से मिल सकते हैं। अगर आप इन्हें ऑनलाइन खरीदना चाहें तो वीडियो के नीचे दी गई लिंक्स जरूर देखें। देखिए, एक समझदार आदमी को चाहिए कि वह अपनी पूर्वजों की परंपरा का पालन करे या ना करे, लेकिन कम से कम तांबे के फायदे जानकर ही सही तांबे के बर्तनों का प्रयोग पानी पीने में करे। तांबे के बर्तन के फायदे और उसमें पानी पीने के फायदे पर अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे शेयर और फॉरवर्ड जरूर करें, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग इस बेहतरीन जानकारी को जान सकें। धन्यवाद।